नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज के 28 मार्च 2022 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Explained page पे तीन आर्टिकल्स हैं, तीनों को देखेंगे, जिसमें पहला तो क्या पैटर्न रहेगा, किस तरीके से एग्जाम कंडक्ट होगी CUET की, तो एक बार इस पर हम नज़र डालेंगे। दूसरा जो आर्टिकल है वो रहेगा कि जो केंद्रीय विद्यालय में MPs का जो कोटा होता है उसको देख करके क्या अभी बातचीत चल रही है, इससे संबंधित हमने एडिटोरियल डिस्कस किया था, तो एक बार फिर से रिवाइज़ कर लेंगे तो कुछ चीज़ें हैं वो एडिशनल हमें यहाँ पे मिलेगी। तीसरा कि Maldives में अभी Anti-India कैंपेन जो चल रहा है तो उसके पीछे क्या है पूरी हिस्ट्री Maldives की, वो जानेंगे। ये तीन आर्टिकल्स हैं, तीनों को डिटेल में देखते हैं। First article the format for CUET। देखो अभी सेंट्रल University Entrance Test के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो ओपन हो जाएंगे 2 अप्रैल से 30 अप्रैल तक वो ओपन रहेंगे फॉर्म, और एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा किसके द्वारा, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTA के द्वारा, ठीक है। और ये NTA किसके अंडर में आती है, मिनिस्ट्री ऑफ higher education वाले डिपार्टमेंट के अंडर, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर आती है। तो हमारा पॉइंट यहाँ पर क्या आ रहा है कि एक तो अभी फर्स्ट बैच के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। दूसरी चीज़, अब ट्वेल्थ क्लास का जो स्कोर है वो इम्पोर्टेंट नहीं होगा एडमिशन्स के लिए, अब CUET का स्कोर होगा एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट। क्वेश्चन जो होंगे वो MCQ based होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड होंगे, ठीक है। और जो भी आपको डिटेल लेनी हो एंड कि ये एग्ज़ाम कैसे कैसे कंडक्ट होगी, कौन कौन से पेपर आपको लेने हैं, तो बोले उनसे संबंधित डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये वेबसाइट भी यहाँ पे बता दी है। तो अब देखो सवाल ये है कि ये जो टेस्ट होगा, ठीक है, CUET, इनमें क्वेश्चन कहाँ से आएंगे? तो ट्वेल्थ क्लास की जो NCERT की बुक्स होंगी उन्हीं से सिलेबस तैयार किया जा रहा है। और इसमें लेवल वन है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक तो सेक्शन फर्स्ट ए और एक है सेक्शन फर्स्ट बी। दूसरा लेवल होगा जिसमें होगा कोर्स सब्जेक्ट लिया जाएगा एक कैंडिडेट के द्वारा कि वो वाकई में किस कोर्स में आगे कंटिन्यू करना चाहता है। यहाँ पर सेक्शन थ्री है, फोर्थ नहीं है। ये सेक्शन थर्ड है, इसमें जनरल टेस्ट होगा जिसमें general mental ability, GK, current affairs, ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। इसमें आप section first A first B की बात करो तो इनमें 50-50 क्वेश्चन का पेपर होगा, जिनमें से एक स्टूडेंट को 40 क्वेश्चन मिनिमम करने होंगे, ओके। और इसमें आप देखो कि इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन या पैसेजेस, इनसे संबंधित क्वेश्चंस होंगे, जिसमें फर्स्ट ए जो सेक्शन है, जो फर्स्ट लेवल है या फर्स्ट पेपर है, उसके दो सेक्शन है। उसका पहला पेपर है उसमें इंडिया मतलब टोटल तेरह लैंग्वेजेस का ऑप्शन रहेगा, ये लैंग्वेज का एग्जाम है ना, जिसमें इंग्लिश रहेगी और बाकी बारह जो इंडियन लैंग्वेजेस हैं जिनके नाम यहाँ पर हैं, हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उर्दू, असमीज, बंगाली, पंजाबी एंड उड़िया। और ये पैंतालीस मिनट का पेपर होगा। तो ऐसे में पचास पे पचास मिनट का पेपर, पचास मिनट के पेपर में से सॉरी पचास क्वेश्चंस होंगे, उनमें से चालीस क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होंगे। टाइम है पैंतालीस मिनट का।
फिर इसी का फर्स्ट जो सेक्शन है, इसी का जो सेकंड पार्ट है जिसको बोल रहे हैं सेक्शन फर्स्ट बी, वो अगर मान लो कोई इंडिविजुअल फॉरेन लैंग्वेज में कोर्स करना चाहे तो 19 फॉरेन लैंग्वेजेस का एक एंट्रेंस टेस्ट होगा ये सेकंड सेक्शन में, ठीक है, जिसमें आप French, Spanish, German, Nepali, Persian, Italian, Arabic, Sindhi, Kashmiri, Konkani, Bodo, Dogri, Maithili, Manipuri, Santhali, Tibet, Japanese, Russian, Chinese, इन लैंग्वेजेस में से किसी को भी ऑप्ट कर सकते हो और उसका भी सेम पैटर्न होगा, वही 50 क्वेश्चंस आएंगे और वही 45 मिनट्स का टाइम और 40 क्वेश्चंस उसमें से अटेम्प्ट करने होंगे। तो ये सेकंड वाला क्वेश्चन किसके लिए है? जो फॉरेन लैंग्वेजेस में एजुकेशन करना चाहते हैं, ठीक है। बाकी फर्स्ट वाला तो हो ही गया लैंग्वेज के लिए, इंडिया में 13 लैंग्वेज जिनमें एक तो इंग्लिश और बाकी 12 लैंग्वेज जो इंडियन लैंग्वेजेस हैं वो। फिर आ जाता है सेक्शन 2, इसमें देखो लगभग 27 ऑप्शंस अवेलेबल होंगे। उन 27 में से एक स्टूडेंट 6 सब्जेक्ट्स को ऑप्ट कर सकता है और ये 27 का आप ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो, अच्छे से पूरी डिटेल देख सकते हो, स्क्रीन पर है, जिनमें आपके कोर जो सब्जेक्ट रहते हैं ट्वेल्थ में वो सब्जेक्ट्स हैं। इनमें से कोई भी 6 सब्जेक्ट वो ले सकते हैं अपने कोर्स में एडमिशन के हिसाब से। जैसे मान लो कोई दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाह रहा है, कोई दूसरी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहता है, कोई जेएनयू में पढ़ना चाहता है, तो वहाँ पर जो रिक्वायरमेंट होगी ना कोर्स के लिए कि हाँ जी इस कोर्स में एंट्री के लिए ये एग्ज़ाम आपको पास करनी पड़ेगी, ये ये सब्जेक्ट्स आपके होने चाहिए, तो उस हिसाब से छः सब्जेक्ट इनमें से कोई से भी पिक किए जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा कैंडिडेट को वही पचास क्वेश्चन मिलेंगे, चालीस उनमें से अटैम्प्ट करने हैं, पैंतालीस मिनट का टाइम रहेगा। तो ये सेक्शन सेकंड हो गया। फिर सेक्शन थर्ड जो है उसमें आपको क्या करना होता है, ये जीके पेपर होगा, ठीक है, जिसमें ये देखा जाएगा कि जहाँ पर भी कोई भी यूनिवर्सिटी ये कहे कि भैया हमारे यहाँ पर एडमिशन लेने से पहले आपको ये जो जीके का थर्ड सेक्शन है ये पेपर तो पास करना ही पड़ेगा, तो उसमें क्या क्या चीज़ें आएंगी, general knowledge, current affairs, mental ability general, numerical ability, ये सारी चीज़ें जो क्वांट एप्ट और ये जो जीके वाला पोर्शन है वो। तो इसमें क्या होगा, ये लगभग पिचहत्तर क्वेश्चंस का पेपर होगा जिसमें से साठ क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होंगे, ठीक है। और इसमें मैं थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी होगा, क्लास एट तक का लेवल रहेगा उनका क्वेश्चंस का। तो ऐसे तीन पेपर हो जाएंगे। फर्स्ट पेपर के दो पार्ट हो गए, सेकंड जो पार्ट रहेगा वो एक्सक्लूसिवली किसके रहेगा, क्योंकि फॉरेन लैंग्वेज में अगर एजुकेशन लेना चाहे तो। सवाल ये है कि क्या एक इंडिविजुअल जिसने ट्वेल्थ साइंस से की है और वो ह्यूमैनिटीज़ में जाना चाहे तो वो जा सकता है क्या? इसका जवाब है यस, कि वो बीए या फिर कोई भी कोर्स करना चाहे, चाहे पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, आराम से कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक क्वेश्चन था।
इसके आगे कितने पेपर एक स्टूडेंट को देने होंगे, तो इसमें सीधी सी कैलकुलेशन क्या है, नाइन पेपर्स आ रहे हैं कॉम्बिनेशन में। कैसे आएगा देखो कि अगर डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन में देखें तो दो तो लैंग्वेज पेपर हो रहे हैं, मैक्सिमम नाइन पेपर, ये मैक्सिमम है यहाँ पे, मिनिमम तो और भी कम हो सकते हैं, मैं मैक्सिमम, मिनिमम के तो अलग रेगुलेशंस हैं। मैक्सिमम नौ पेपर देने होंगे अगर एक बंदा एग्ज़ाम देने के लिए जाता है और वो ज़्यादा से ज़्यादा पेपर ऑप्ट करे इनमें से जो हमने सेक्शंस देखे one A, one B, second and third, ठीक है ना। तो ऐसे में दो तो लैंग्वेज के हो गए, वन ए वन बी, छः सब्जेक्ट डोमेन से ले सकता है कोर सब्जेक्ट, और एक जनरल एप्टीट्यूड, इस तरीके से नौ सब्जेक्ट हो गया। फिर बात आती है कि कोई बंदा अगर लैंग्वेज के लिए सेगमेंट में जाना चाहे तो, तो देखो दो तो लैंग्वेज हो जाएगी इधर से, जो फर्स्ट वाली है, फर्स्ट ए फर्स्ट बी, और एक लैंग्वेज वो कोर में से उठा सकता है, और पांच सब्जेक्ट कोर के हो जाएंगे और एक जीके का हो गया। तो ऐसे करके टोटल नौ पेपर हो सकते हैं। पर लैंग्वेज के मैक्सिमम कितने पेपर दे सकता है एक आदमी, एक स्टूडेंट, वो दे सकता है मैक्सिमम तीन, ठीक है, ये चीज़ बता दी। दूसरा ये बताया गया कि ये जो ट्वेंटी सेवन सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, तो इन इनमें अगर मान लो कि कोई स्पेसिफिक सब्जेक्ट मेंशनड ही नहीं है तो आ, उसके लिए ऑप्शन, जैसे मान लो किसी इंडिविजुअल को बायोकेमिस्ट्री के लिए जाना है, ठीक है, बीएससी करना चाहता है, तो इसमें उनके पास में बायोकेमिस्ट्री का ऑप्शन नहीं है, तो वो इनके नियर सब्जेक्ट कौन सा, बायोलॉजी, तो बायोलॉजी चूज़ करके फिर बाद में कोर सब्जेक्ट की एग्ज़ाम दे लेगा, ठीक है। एग्ज़ाम क्लास ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जामिनेशन में जो सिलेबस रहता है उसी में से पिक किया जाएगा, मतलब ट्वेल्थ लेवल की एनसीईआरटी की बुक से बनाया जाएगा, ये बताया जा रहा है। फिर इसके बाद में ये कि जो पिछले साल पास आउट जो स्टूडेंट है, एक तो अभी होंगे दो हज़ार बाईस में पास आउट, एक दो हज़ार इक्कीस में ऑलरेडी जो पास्ड हैं वो, तो बोलो वो भी एलिजिबल है, वो भी फॉर्म भर सकते हैं आराम से, कोई इशू है नहीं। फिर बात आती है कि यूनिवर्सिटीज़ हैं वो स्टूडेंट्स को कैसे एडमिट करेंगी, तो ये देखो डिपेंड करता है हर एक यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी। जैसे सी यू ई टी का जो स्कोर रहेगा वो तो एक यूनिवर्सिटी के लिए फिक्स रख दिया जाएगा कि वो उसी के हिसाब से रैंकिंग फिक्स होगी, ठीक है, जिसके ज़्यादा स्कोर है उसको पहले प्रायोरिटी मिलेगी। पर हाँ, ये हो सकता है कि कोई कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसे भी फिक्स कर दे कि भाई कम से कम बारहवीं क्लास जो है वो आप साठ परसेंट से तो पास करके आओ, ये भी एक प्रोविज़न रखा जा सकता है। सी यू ई टी ने तो नहीं रखा है, बट हाँ यूनिवर्सिटीज़ ये मेंशन कर सकती हैं कि मिनिमम सिक्सटी परसेंट, मिनिमम सेवेंटी परसेंट आपको ट्वेल्थ के स्कोर भी चाहिए होंगे। फिर बात आती है कि क्या कोचिंग की ज़रूरत है, तो एक्सपर्ट्स का तो ये कहना है अभी तक तो कि कोचिंग की वैसे ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि N C E R T based ही सिलेबस है जो कि ट्वेल्थ क्लास तक वो पढ़ के आते हैं और वही उन्हीं में से क्वेश्चंस बनाए जाएंगे, ठीक है। फिर बात आती है कि आई आई टीज़ में तो इस तरीके से कोचिंग का जो माहौल चला हुआ है उसी तरीके से यहाँ पर भी हो सकता है। तो बताया जा रहा है कि आई आई टीज़ में तो लगभग सोलह हज़ार स्टूडेंट्स की एंट्री होती है, जबकि ये जो हम बात कर रहे हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की, इनमें सत्तर हज़ार सीटें होती हैं। इसका मतलब कि यहाँ पर पचास जने कम्पीट करेंगे या साठ जने कम्पीट करेंगे तो मतलब सॉरी पाँच जने अगर कम्पीट करेंगे तो एक जने को सीट मिल जाएगी, और उधर आई आई टीज़ में पचास या साठ जनों में से एक जने का नंबर आता है। तो ऐसे में बोला डिफिकल्टी लेवल उतना ज़्यादा नहीं रहने वाला है। तो ये चीज़ें बताई जा रही सी यू ई टी की पूरी डिटेल हमने ली। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is कि केंद्रीय विद्यालय में विद्यालय जो होते हैं उनमें एमपी का जो कोटा है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, उसको लेकर के क्या डिबेट चल रहा है। देखो पिछले हफ्ते की बात है, जो एजुकेशन मिनिस्टर है महेंद्र प्रधान जी, उन्होंने लोकसभा में एक डिबेट में कहा कि केंद्रीय विद्यालयों में जो एडमिशन होते हैं सीट्स पे, उनके लिए एमपी कोटा जो है उसको हमें कंटिन्यू करना चाहिए या उसको ख़त्म करना चाहिए। तो एक डिबेट स्टार्ट हुई थी इस पर। तो इस डिबेट में ये कहा गया, जो हमारे लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी, उनके द्वारा ये कहा गया कि हमें एक all all party meeting organise करवाने की ज़रूरत है, जहाँ पर सभी पार्टी के मेंबर्स एक साथ आएँ और वो अपना ओपिनियन दे कि क्या करना चाहिए इस एमपी कोटा को लेके। तो ऐसे में सुशील कुमार मोदी जी ने तो अपनी तरफ से पहले ही कह दिया कि भाई विड्रॉवल कर लेना चाहिए, क्योंकि इनका ये जो ज़ीरो आवर नोटिस जो इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था ना लोकसभा में, राज्यसभा में किया था सुशील मोदी जी ने, ठीक है, तो उसमें इन्होंने अपनी तरफ से बोल दिया, बोले कि विड्रॉ ही करो इसको, ये MPs का जो कोटा दे रखा है कि हाँ दस जनों को हर साल एक एमपी अपनी तरफ से स्टूडेंट्स को एडमिशन दिला सकता है केंद्रीय विद्यालयों में। बोले नंबर्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, हमारे देश में टोटल MPs कितने हैं, पाँच सौ तैंतालीस तो लोकसभा में है, दो सौ पैंतालीस राज्यसभा में है। तो ऐसे ही अगर हर जना दस दस जनों को अगर एडमिशन दिलाने लग गया KVs में, तो सात हज़ार आठ सौ अस्सी एडमिशन तो हर साल इन कोटाज के बेसिस पे ही हो जाएंगे। तो फिर बाद में कंपटीशन कहाँ रह जाएगा, जिसमें रिजर्वेशन भी देना होता है, जिनमें आप माइनॉरिटीज़ की टेक केयर भी करना चाहते हो, एजुकेशन को प्रमोट करना चाहते हो। तो बोले ये स्क्रैप कर देना चाहिए, सुशील मोदी जी का तो ये कहना था, ठीक है। अब देखो बात ऐसी है, ये जो एमपी कोटा है ये क्या है ये थोड़ा जानते हैं। देखो वैसे ही जीरो आवर अगर हम हमारे पार्लियामेंट्री फंक्शनिंग की बात करें तो सेशन शुरू होता है क्वेश्चन आवर से, फिर क्वेश्चन आवर क्वेश्चन आवर में तो स्टार्ड और अनस्टार्ड जो क्वेश्चन दिए जाते हैं वो तो हो ही जाते हैं। फिर उसके बाद में जीरो आवर होता जीरो आवर होता है जिसमें कोई भी पब्लिक इंपॉर्टेंस की ऐसी बात जिसके लिए अभी तक वहाँ पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है उससे कोई अप्रूवल नहीं लिया गया। लोकसभा में जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं वो चाहे वहाँ के चेयरमैन हो या फिर वाइस चेयरमैन हो, और दूसरी तरफ लोकसभा की बात करें, स्पीकर हो या डेप्यूटी स्पीकर हो, उनसे अप्रूवल अगर नहीं ले रखा है तो जीरो आवर में कोई भी पब्लिक इंपॉर्टेंस का मुद्दा उठाया जा सकता है। तो उसी टाइम पे ये बात कही गई। तो केंद्रीय विद्यालयों में जो एमपी का कोटा है ना, इसकी शुरुआत होती है 1975 में, जब ये था कि एक एमपी अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी से दो जनों को रिकमेंड कर सकता था एडमिशन के लिए, और ये रिकमेंडेशन की जो लेवल है वो क्लास वन से क्लास नाइन के बीच में ही है। फिर इसके बाद में ही किसी को भी किसी का भी नाम रिकमेंड नहीं कर सकते हैं। और इसके पीछे ये था प्रोविज़न कि एमपी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में एजुकेशन के ऑप्शन को एक्सप्लोर करने के लिए ये अपनी जो एक, एक पावर है उसको यूज़ कर सकता है, ठीक है ना। तो ऐसे में आप देखो कि अभी करंटली टोटल MPs, मतलब अगर एक एमपी के रिकमेंडेशन की बात करें तो वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हो चुके हैं, दस। शुरू हुए थे दो से और अब पहुंच गए दस। तो ऐसे बोलो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे यहाँ से यहाँ MPs जो है वो रिकमेंड कर सकते हैं केंद्रीय विद्यालयों में। फिर बात आती है कि जो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट या फिर जो एजुकेशन मिनिस्टर होते हैं ना, उनके पास में भी साढ़े चार सौ स्टूडेंट्स को रिकमेंड करने की अथॉरिटी है, उनके पावर दी हुई है। वो डिस्क्रिशनरी है। डिस्क्रिशनरी का मतलब हो गया कि वो चाहे तो कर दें रिकमेंड और ना चाहे तो ना करें। तो ऐसे में सवाल ये है कि कुछ एजुकेशन मिनिस्टर्स ने तो अपनी तरफ से इन साढ़े चार सौ स्टूडेंट्स का नेम रिकमेंड किया है अभी तक यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से, और अभी पिछले अगर दो तीन ह्यूमन रिसोर्स मिनिस्टर, जिनको अभी हम एजुकेशन मिनिस्टर बोलते हैं, उन्होंने अपनी तरफ से ये डिस्क्रिशनरी पावर को यूज़ नहीं किया, अबॉलिश कर दिया, बोला कि हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। तो ऐसे में प्रोसेस क्या है इसमें, देखो बातों बातों में पूरी बात हो चुकी है कि अगर KVs जो है, केंद्रीय विद्यालय जो हैं संस्थान, उनमें क्या होता है कि जो MPs हैं वो अपनी तरफ से कुछ स्टूडेंट्स का नाम लेते हैं, उनके माता पिता की कंसेंट लेते हुए, या फिर माता पिता और बच्चों की डिटेल है वो पिक करते हैं और KVs में उनको भेज दिया जाता है उन डिटेल्स को, और फिर उनकी शॉर्ट लिस्टिंग होती है। और शॉर्ट लिस्टिंग के बाद में अगर बच्चों का नाम आ जाता है तो admission प्रोसेस शुरू हो जाता है, और शॉर्ट लिस्टिंग में अगर नाम नहीं आता है तो फिर वो प्रोसेस वहीं पे ख़त्म हो गया, और जिस भी बन, जिस भी इंडिविजुअल स्टूडेंट का नाम वहाँ पे नहीं आता है। तो इस तरीके से क्या है कि लगभग सात हज़ार आठ सौ अस्सी तो MPs नेम रिकमेंड करते हैं, और मतलब टोटल जो लिस्टिंग होती है उसमें सात हज़ार आठ सौ अस्सी तो मेंबर्स इलेक्ट कर अपनी तरफ से एक तरीके से admission करवा देते हैं MPs, और चार सौ पचास का कोटा है वो एजुकेशन मिनिस्टर के पास होता है। तो बोले स्पेस ही नहीं बचेगा फिर तो दूसरे बच्चों के लिए, इसलिए फिर डिमांड बार बार होती रहती। पहली बार स्क्रैप कर दिया गया था ये जो एमपी कोटा था ना, इसको 1997 में, फिर इसको 1998 में फिर से इंट्रोड्यूस री इंट्रोड्यूस करा दिया गया, फिर 2010 में भी स्क्रैप कर दिया था, उस टाइम पर यूपीए गवर्नमेंट थी तो फिर से री इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। फिर अभी आप देख सकते हो कि सीटें कितनी हैं एक एमपी के लिए, दस। तो ये चीज़ें क्या हो रही हैं कि बहुत बार ये डिमांड हो रही है कि कुछ MPs का तो ये कहना है कि इसको स्क्रैप करो। जैसे यहाँ पर मनीष तिवारी जी की बात आ रही है कि भाई हम तीस से पंद्रह से बीस लाख से या तीस से चालीस लाख लोगों को हम रिप्रेजेंट करते हैं जब भी हम एमपी बन के आते हैं लोकसभा या राज्यसभा में। तो उस केस में बोला है हम दस जनों को अगर सीट देते हैं तो बहुत लोग हमसे नाराज़ भी होते हैं, तो या तो इन सीटों को बढ़ा करके दस की जगह पचास करो, या फिर इसको स्क्रैप करो। तो अब देखो, देखते हैं आगे क्या होता है। फ़िलहाल तो यहाँ तक अभी बातचीत चल रही है, बाकी डिपेंड करेगा कि पार्लियामेंट जब एग्री करेगी तो ही कुछ आगे होगा कि भाई ये जो कोटा है MPs का KVs के लिए, ये स्क्रैप करना है या फिर इसको बढ़ाना है। आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ये कि Maldives में जिस तरीके से इंडिया के खिलाफ में कैंपेन चल रहा है, India out, anti India campaign, तो उसके पीछे क्या स्टोरी है। तो इसमें देखो पॉलिटिकल कंटेक्स्ट हम समझते हैं थोड़ा, फिर आ जाएंगे मेन बात पे, थोड़ा हिस्ट्री समझते हैं। देखो Maldives जो है एक आइलैंड का ग्रुप है जिस पे ये लोकेटेड है, लगभग यहाँ पर पॉपुलेशन है लगभग 5 लाख, ठीक है, आर्कीपेलागो मतलब आइलैंड्स का एक ग्रुप है। ओके, डेमोक्रेसी यहाँ पर आती है 2005 में। 2005 से पहले यहाँ पर जिसका रिजीम चल रहा था वो थे प्रेसिडेंट ममून अब्दुल गयूम। 1978 से 2008 तक लगातार इन्हीं का रिजीम था और इन्हीं के रिजीम के टाइम पे यहाँ पर इंट्रोडक्शन हो जाता है आ, इसका डेमोक्रेसी का। पहली बार डेमोक्रेसी 2005 में आती है। फिर आप देखते हो कि जो गयूम थे, ठीक है, अब्दुल गयूम, इनको मोहम्मद नशीद के द्वारा हरा दिया जाता है, ठीक है। फिर नशीद के बाद में जो प्रेसिडेंट बनते हैं वो थे अब्दुल्ला यमीन, और अब्दुल्ला यमीन जो थे वो प्रो चाइनीज़ थे, ठीक है। नशीद को जेल में डलाना, नशीद के ख़िलाफ़ में बहुत सारी कड़ी कार्रवाइयाँ कर देना, और अभी फिर ये जान बचा करके फिर यहाँ पे यूके में रह रहे हैं, ठीक है ना। तो ऐसे में अब्दुल्ला यमीन की जो गवर्नमेंट थी ना, उन्होंने अपनी तरफ से हर सेगमेंट में चाइना का रोल बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट कर दिया था, ठीक है। साथ में आप देखोगे 1988 की बात यहाँ पर बताई जा रही है कि इंडिया की स्पेशल फोर्सेस जो हैं उन्होंने अपनी प्रेजेंस को रिड्यूस कर दिया था। हुआ क्या था कि एक कॉन्फ्लिक्ट इशू हुआ था यहाँ पे, मतलब एक इशू राइज हो गया था ना Maldives में। तब से फिर थोड़ा सा एक कहते हैं ना कि इंडिया के लिए लहर शुरू हो जाती है इंडिया के ख़िलाफ़ में कि इंडिया जो है वो मालदीवियन इंटरनल इश्यूज़ में इंटरफेरेंस ज़्यादा करता है। वैसे आपने सुना होगा कि इंडिया के लिए कई बार ब्लेम किया जाता है कि इंडिया जो है वो बिग ब्रदर का रोल प्ले करता है साउथ एशिया में, ठीक है जी। फिर टाइम बीतने के साथ साथ में मोहम्मद नशीद की सरकार आती है, पर वो टाइम था जब चाइना ने भी अपनी जो रोल है इंडियन ओशियन में लगातार बढ़ानी शुरू कर दी थी। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव 2013 में शुरू किया ही था, तो उसकी वज-, उसके बेसिस पे भी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन अब धीरे धीरे होने लग गया था अलग अलग इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कि हाँ ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज़ में इन्वॉल्वमेंट चाइना का हो जाए। और आपको पता है कि इंडियन ओशियन में इंडिया हमेशा से अपनी एक पावर एक्सरसाइज करता रहा है, या फिर इंडिया की जो एक डोमिनेंस है वो हमेशा से रही है इंडियन ओशियन रीजन में। पर अब वहाँ पर चाइना जिस तरीके से अपनी पावर एक्सरसाइज कर रहा है ना, तो वो इंडिया के लिए गवारा नहीं है, राइट। इससे संबंधित हमने पहले बहुत डिस्कशन किए हुए हैं, जब ये अब्दुल्ला यमीन की गवर्नमेंट थी कि भाई हर तरीके से यूँ था कि मालदीव्स जो है वहाँ पर केवल और केवल चाइना का ही काम चल रहा है, ठीक है। अब आप देखो कि अब्दुल्ला यमीन की गवर्नमेंट जैसे ही जाती है, 2018 में इलेक्शंस होते हैं, अब वहाँ पर एमडीपी मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी वो जीत के आती है। बेशक जो मोहम्मद नशीद 2008 से जो प्रेसिडेंट थे वहाँ पर, फिर उनको अब्दुल्ला यमीन ने भगा दिया था, उनके खिलाफ में कड़ी कार्रवाइयाँ कर दी थी। तो ऐसे में अब वो तो प्रेसिडेंट नहीं बन पाए, पर हाँ अभी सोली वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। तो ऐसे में इब्राहिम सोली अभी प्रेसिडेंट है, जो कि जिन्होंने एक कैंपेन चलाया था इंडिया फर्स्ट। देखो हमारे यहाँ पर तो एक कैंपेन चलता है हमारे नेबरहुड को लेकर के, नेबरहुड फर्स्ट, और मालदीव्स में शुरू हुआ था इंडिया फर्स्ट। तो ऐसे में अभी अब्दुल्ला यमी अब्दुल्ला यमीन की जो गवर्नमेंट थी ना, जो प्रो चाइनीज़ थे, उनको जैसे ही इब्राहिम सोली की सरकार आई तो आते ही करप्शन चार्जेस में जेल में डाल दिया था। फिर जेल से फिर वो रिहा हुए 2021 में, और दो <clears throat> सॉरी और 2021 से ही वो अपनी तरफ से लगातार एफर्ट्स कर रहे हैं कि कैसे भी करके इब्राहिम सोली की गवर्नमेंट को ख़त्म किया जाए, दूसरा इंडिया की जो प्रेजेंस है उसको रिड्यूस किया जाए, क्योंकि ये प्रो चाइनीज़ है, ठीक है। तो ऐसे में अभी अब्दुल्ला यमीन जो हैं वो ग्राउंड पे अपने साथ के लोगों को लेकर के इंडिया के ख़िलाफ़ में रैली कर रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं Anti-India रैलीज, या फिर कह सकते हो इंडिया आउट कैंपेन चला रखा है, ठीक है। पर जिस तरीके से कॉपरेशन अभी इंडिया और मालदीव्स में चल रहा है ना, उसमें आप देख सकते हो कि एक तो ये एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं अब्दुल्ला यमीन के जो सपोर्टर्स हैं उनके द्वारा कि इंडिया की मिलिट्री की प्रेजेंस बहुत ज़्यादा हो गई है, और ये जो सोली गवर्नमेंट है, इब्राहिम सोली सरकार है, ये बोले लगातार जो है वो इंडिया को बेच रही है मालदीव्स को। मतलब पहले एलिगेशन क्या लगते थे कि मालदीव्स को बेचा जा रहा है अब्दुल्ला यमीन के हाथों चाइना को, अब उल्टा हो रहा है क्योंकि अभी प्रो इंडियन गवर्नमेंट है वहाँ पे। तो ऐसे में अभी आप देख सकते हो कि एक तो आ, फिर ये एक तो ये कि उथुरु में उथुरु थियाल थियाल फालू ये अटोल मतलब एक आइलैंड है वहाँ पे, वहाँ पर मालदीवियन कोस्ट गार्ड के साथ में आ, मतलब सपोर्ट में इंडियन सपोर्ट अवेलेबल है वहाँ पे। दूसरा हमारे कुछ फाइट क्रू ऑपरेटिंग सिस्टम वहाँ पर अवेलेबल है, that means कि मान लो कहीं पर भी कोई भी इमरजेंसी आए, ठीक है, तो हमारी प्रेजेंस वहाँ पर केवल और केवल असिस्टेंट असिस्टेंस के तौर पे ही है या फिर मेंटेनेंस पॉइंट ऑफ व्यू से है। बट इस चीज़ को वो जो है गलत तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इंडिया के ख़िलाफ़ में जो चल रहा है पूरा कैंपेन वो हो रहा है। इंडिया ने अपनी तरफ से ये पूरा एक कहते हैं ना इन्वेस्टमेंट भी बहुत दिया है अभी रिसेंट टाइम पे। रही सही में Maldives, India और साथ में श्रीलंका एंड मॉरिशस, ये देखो Maldives, India, Sri Lanka and Mauritius, इन्होंने मिलकर Indian Ocean minilateral Colombo security conclave ये भी स्टैब्लिश किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट नेम है, पूछा जा सकता है कि कौन कौन से कंट्रीज़ इन्वॉल्व है मिनीलेटरल कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव में। तो इसमें इंडिया, मालदीव्स तो हो ही गए, इनके अलावा श्रीलंका और मॉरिशस, और जहाँ तक आने वाले टाइम में बांग्लादेश और सेशल्स ये भी पार्टिसिपेट करेंगे इसमें। इसमें क्या है कि जो स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ है उनके साथ में इंडिया की एंगेजमेंट, ठीक है। मालदीव्स को हमने अभी 50 मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट भी फैसिलिटी अवेल की है कि हाँ कोई भी डिफेंस परचेजिंग करनी हो तो वो कर सकते हैं इस क्रेडिट लाइन का यूज़ करते हुए। इसके अलावा इंडियन नेवी और मालदीवियन नेवी जो है, जिसका नाम है मालदीव्स नेशनल डिफेंस फोर्स और श्रीलंकन नेवी, इन तीनों ने मिलकर के दो दिन की एक एक्सरसाइज भी की है, नेवल एक्सरसाइज है ना, exclusive economic zone of all three countries. क्योंकि अगर आप इंडिया का मैप देखो तो इस तरीके से कुछ है, यहाँ पर तो आ गए मालदीव्स, यहाँ पे है श्रीलंका, तो इस वाले एरिया में एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है, ठीक है। तो ऐसे में आप देख सकते हो अरेबियन सी के सदर्न रीजन में, तो इस तरीके से इंटरऑपरेबिलिटी अंडरस्टैंडिंग ये डेवलप हुई है इंडिया और मालदीव्स में। और डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का आपको मैंने बता ही दिया सारा कि कैसे भी करके अभी देखो 2024 में इलेक्शंस आ रहे हैं, तो अब्दुल्ला यमीन भी अपनी तरफ से पूरे पावर एक्सरसाइज कर रहे हैं कि कैसे भी करके फिर से सरकार हाथ में आ जाए। तो ये इंटरनल पॉलिटिक्स का कुछ, और अभी जो कॉन्टेक्स्ट था वो भी बातों बातों में हमारा क्लियर हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट फ्रंट पेज पे एक न्यूज़ तो यहाँ पर देख सकते हो कि चाइना के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर आके गए इंडिया में, पर इंडिया ने अपनी तरफ से क्लियर कर दिया कि हम अटेंड तभी करेंगे ब्रिक्स की मीटिंग को, या फिर ब्रिक्स की मीटिंग में हमारे प्राइम मिनिस्टर तभी आएंगे जिस केस में अगर आप, तो अभी रशियन फॉरेन मिनिस्टर भी अभी आएंगे इंडिया में विजिट के लिए। इधर मालदीव वाली बात हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं। ये यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, वो देखते हैं हम कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में एक एफिडेविट सबमिट किया और उसमें ये कहा है कि स्टेट गवर्नमेंट्स भी हैं वो भी अपने हिसाब से माइनॉरिटी स्टेटस दे सकती हैं किसी भी कम्युनिटी को। ये देखा जाएगा कि उनके नंबर्स क्या हैं। तो इसको थोड़ा हम समझते हैं। देखो सुप्रीम कोर्ट में एक सुनवाई या एक मुद्दा अभी हाईलाइट हुआ है, वो ये कि कुछ स्टेट्स और यूटीज़ ऐसी हैं जैसे कश्मीर, पंजाब, नॉर्थ ईस्ट में रह कुछ स्टेट्स, वहाँ पर हिंदूज़ जो हैं वो वो माइनॉरिटी में हैं, पर वहाँ पर इनको माइनॉरिटीज़ का स्टेटस नहीं दिया गया है। दूसरा कि जहाँ पर माइनॉरिटीज़ मान लो कि पंजाब की अगर बात करें तो सिख हैं, तो सिख को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में या हमारे लॉज के हिसाब से अगर देखें तो माइनॉरिटी कंसिडर किया हुआ है, ठीक है। रिलीजियस एंड लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, धर्म के आधार पर और भाषा के आधार पर। तो इस केस में सिख जो हैं उनके नंबर्स पंजाब में अच्छे खासे हैं, पर फिर भी माइनॉरिटी का टैग कंटिन्यू है, ठीक है। कश्मीर में मुस्लिम्स बहुत हैं, फिर भी माइनॉरिटी का टैग कंटिन्यू है। तो बोले जबकि वहाँ पर माइनॉरिटी में हिंदूज़ को भी कहीं ना कहीं कंटिन्यू करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो पॉइंट आ रहा है वो मेन ये है कि जहाँ जहाँ पर भी जिन जिन स्टेट्स में भी माइनॉरिटी स्टेटस में हिंदूज़ हैं तो उनको माइनॉरिटी का स्टेटस उस पर्टिकुलर स्टेट में मिलना चाहिए, ये चीज़ बोली गई। जैसे कि अगर हम 2011 की सेंसस के हिसाब से देखें तो हिंदूज़ माइनॉरिटी में कहाँ कहाँ पर हैं? लक्षद्वीप, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, पंजाब, इन स्टेट्स में यूटीज़ में हिंदूज़ हैं वो माइनॉरिटी में हैं। पर अभी तक आप देख लो कि इनको माइनॉरिटी स्टेटस नहीं मिली हुई है। वैसे 2002 का एक केस है जिसका नाम है टी एम ए पाई केस, जिसमें आर्टिकल 30 के तहत सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक बात कही थी। आर्टिकल 30 जिसमें जो माइनॉरिटीज़ है, लिंग्विस्टिक एंड रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को राइट दिया हुआ है कि वो अपनी प्रैक्टिसेस को प्रमोट करने के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को ओपन कर सकते हैं। तो ऐसे में ये कहा था आर्टिकल 30 के तहत कि भाई जो लिंग्विस्टिक एंड माइनॉरिटी है, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, उनको स्टेट वाइज भी कंसिडर किया जा सकता है, हर स्टेट अपने अपनी पॉपुलेशन के हिसाब से देख करके। हमारे यहाँ पर जो national commission for minorities act 1992 है ना, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 1993 में जब नोटिफिकेशन डिक्लेयर किया गया था इस लॉ के तहत, तो सेक्शन टू सी के अंडर में इस एक्ट के, national commission for minorities act के सेक्शन टू सी के, टू सी के अंदर पांच कम्युनिटीज़ को माइनॉरिटी बोला हुआ है धर्म के नाम पर, जिनमें है Muslim, Sikhs, Buddhist, Parsis and Christians. अब सवाल क्या है कि क्या हर स्टेट में ये कम्युनिटीज़ माइनॉरिटी के तौर पे रिप्रेजेंट करती हैं? तो इस चीज़ को ही यहाँ पर एक चैलेंज किया गया है कि हमारे पास में ऑलरेडी 2002 का सुप्रीम कोर्ट का T M A Pai case available है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सीधा कह रखा है कि स्टेट अपनी पॉपुलेशन के हिसाब से, डेमोग्राफी के हिसाब से डिसाइड करके बता सकते हैं कि जी आप किसको माइनॉरिटी टैग दे सकते हो। तो ऐसे में एक पिटिशनर है उपाध्याय, ठीक है, उन्होंने 2017 में अपेक्स कोर्ट में पहले एप्लीकेशन लगाई थी कि भाई हिंदूज़ को भी माइनॉरिटी डिक्लेयर कर देना चाहिए जहाँ जहाँ पर, अश्विनी उपाध्याय, जहाँ जहाँ पर भी ये वाकई में माइनॉरिटी में है। तो पहले तो इनको एंटरटेन नहीं किया गया, फिर अभी इन्होंने फिर से बातचीत अपनी हाईलाइट की, तो अभी फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने एफिडेविट सबमिट किया है कि हाँ बिल्कुल स्टेट्स अपने हिसाब से भी हिंदूज़ को माइनॉरिटी डिक्लेयर कर सकते हैं, कारण कि कुछ ऐसे स्टेट्स और यूटीज है जहाँ पर हिंदूज़ की पॉपुलेशन जो है वो कम है। देखो माइनॉरिटी कौन होता है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जिसकी होती है उसको मेजोरिटी बोल देंगे, बाकी बचे हुए सब लोग माइनॉरिटी में आ जाएंगे।
अब चाहे आप रिलीजन के हिसाब से देखो चाहे लैंग्वेज के हिसाब से देखो, ये सिंपल सा एक तरीका होता है माइनॉरिटी को देखने का, जो चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। माइनॉरिटी कम्युनिटी क्या है, किसी भी स्टेट और यूटी में वो लोग, उस कम्युनिटी के लोग जो कि मेजोरिटी कम्युनिटी के बाद में आते हैं, ठीक है, काउंटिंग में, ओके। तो यही चीज़ है मेन। तो बाकी देखते हैं आगे क्या स्टेटस, क्या आउटकम निकलता है। जो फ़िलहाल जो सुनवाई हुई है वो हमने देख लिया। जैसे यहाँ पर बताया हुआ है कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी एफिडेविट में ये कहा है कि जुडाइज़म की बात कर लो या बाइज़म या फिर हिंदुइज़म, ये तीन अगर रिलीजन्स की अगर हम बात करें तो लद्दाख में ये रियल माइनॉरिटीज़ के तौर पे कंसिडर किए जाते हैं, क्योंकि लद्दाख बुद्धिस्ट मेजोरिटी कम्युनिटी का यूटी है। इसी तरीके से मिजोरम, लक्षद्वीप, लक्ष कश्मीर, नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, या फिर आप देख सकते हो इधर पंजाब, मणिपुर, ये ऐसे हैं जहाँ पर हिंदूज़ को माइनॉरिटी टैग नहीं मिला हुआ, तो इस केस में यहाँ पर वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं खोल पाते हैं आर्टिकल थर्टी के तहत। तो ऐसे में बोले ये एक रिकग्निशन मिलना ज़रूरी है। नेक्स्ट हम इकोनॉमी पेज पे आ गए हैं। तो अभी फ़िलहाल एक रिपोर्ट रिलीज़ हुई है, उस रिपोर्ट के बेसिस पे अगर देखें, ये रिपोर्ट रिलीज़ की है आरबीआई ने, ना, आरबीआई के हिसाब से अगर देखें तो टोटल जो करेंसी इन सर्कुलेशन है वो लगभग है तीस लाख अट्ठारह हज़ार लाख करोड़, मतलब थर्टी पॉइंट तीस लाख अठारह हज़ार करोड़ रुपए के अमाउंट के करेंसी, मतलब नोट और रुपए कॉइन है ना, वो हमारी इकोनॉमी में सर्कुलेट कर रहे हैं, ठीक है। जो कि पिछली बार के कंपैरिजन में, पिछली बार ग्यारह मार्च को डेटा रिलीज़ हुआ था, उसके कंपैरिजन में आप ए, मतलब आप देख सकते हो ग्यारह मार्च को ये डेटा रिलीज़ हुआ, ग्यारह मार्च तक की ये रिपोर्ट हमारे पास अवेलेबल है। इंक्रीमेंटल लगभग छत्तीस हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ रुपए का। तो यहाँ पर मेन जो पॉइंट है वो हाईलाइट हो रहा है ये कि जब डिमोनेटाइजेशन किया गया था ना आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को, तो उस टाइम पर ये था कि जनता जो सर्कुलेशन में पैसा यूज़ करती है मार्केट में, है ना, करेंसी, उसको रिड्यूस करना है और डिजिटाइजेशन की तरफ हमें जाना है, पर उस तरफ तो कहीं ना कहीं हम पीछे रह रहे हैं। आज जितने भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं ना, पेमेंट हो रहे हैं, लेन देन का जो भी हो रहा है बिजनेस में या फिर नॉर्मल रिटेल में या होलसेल में, उसमें सिक्सटी एट परसेंट तो करेंसी का यूज़ किया जा रहा है। मतलब सौ रुपये का अगर ट्रांजैक्शन होता है ना, तो केवल बत्तीस रुपये का ट्रांजैक्शन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे हो रहा है। सिक्सटी एट परसेंट तो अभी भी नोट से ही होता है या फिर कॉइन्स के फॉर्म में ही होता है। करंटली सर्कुलेशन जो है वो हमने देख ही लिया। इसके आगे सबसे कम करेंसी सर्कुलेशन का लेवल कब आया था? जब डिमोनेटाइजेशन अनाउंस कर दिया था ना आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को, उसके बाद में सबसे कम करेंसी सर्कुलेशन का टाइम आया था दिसंबर दो दिसंबर तेईस दो हज़ार सोलह को। तब करेंसी सर्कुलेशन था seven point eight two lakh crore.
उससे अभी का टाइम का बात करें तो लगभग दो सौ पिचासी परसेंट एक्स्ट्रा करेंसी सर्कुलेशन हो चुका है। और अमाउंट आपको पता ही है, ऊपर हमने देखा था लगभग तीस पॉइंट एक आठ लाख करोड़। ये अपने आप में बहुत ज़्यादा करेंसी है जो सर्कुलेट हो रही है, ठीक है ना। तो यही चीज़ बताई जा रही है मेन तो कि करेंसी इन सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा है। आगे चलते हैं। फिर इसके आगे इंडिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यूएई के बीच में जो ट्रेड डील है जो कि फरवरी में अनाउंस हुई थी, उसकी डिटेल्स अभी पब्लिक डोमेन में रिलीज़ की है और ये फोर्स में आ जाएगी, लागू हो जाएगी डील एक मई से। मेन फोकस है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस को प्रमोट करना, जिससे कि जॉब भी क्रिएट हो सके। एग्रीमेंट का नाम है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, ठीक है, फरवरी में साइन हो गया था। इसमें क्या है कि लगभग लगभग 97% जो यूएई और आप कह सकते हो कि इंडिया के बीच में जो लेन देन होती है ना, जिन भी गुड्स का या सर्विसेज का, उनमें आप देख सकते हो कि 97 से 99% तक टैरिफ को रिड्यूस किया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें अपनी शो करती है। अब आप देख सकते हो इंडिया जो है वो यूएई को जितना भी एक्सपोर्ट करता है उसका बहुत बड़ा अमाउंट जाता है, उसमें 99% तक का जो कह सकते हो कि रिलैक्सेशन। ओवरऑल क्या है जी कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में ट्रेड है वो राइज हो जाएगा। ट्रेड राइज होने का स्कोप ये है कि अभी फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें, 2020-21 का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें लगभग 43.3 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड था इंडिया और यूएई का, जो कि अभी बढ़कर के पाँच साल में आने वाले टाइम पे जब ये एफटीए है एक तरीका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ठीक है ना, जिसके तहत दोनों कंट्रीज़ ने बहुत ज़्यादा टैरिफ रिड्यूस किए हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स और सर्विसेज का सर्कुलेशन हो सके दोनों कंट्रीज़ के बीच में, ठीक है। तो इसके लिए अब टारगेट है हंड्रेड बिलियन डॉलर का ट्रेड अचीव करना। और इसमें क्या क्या चीज़ें आ रही हैं वो देख सकते हो आप। ई कॉमर्स को, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर के बातचीत भी चल रही है इनके बीच में, मतलब जो फाइनलाइज हुआ हो वो, या फिर गुड्स को लेकर के भी अलग अलग सेगमेंट। ये थोड़ा सा माइन्यूट चीज़ें हैं जो इतने काम की है नहीं अपनी। फिर इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ है that is कि क्वेश्चन पूछा गया था कि भाई अभी पावर प्लांट्स हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए सरकार का क्या स्टैंड है। तो गवर्नमेंट के द्वारा ये बताया गया है कि अभी दस नई यूनिट्स लगाई जाएंगी और उन दसों यूनिट को आने वाले तीन से चार साल के अंदर अंदर हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये देखो दस प्रपोज्ड यूनिट, ठीक है, जिनसे आप देख सकते हो लगभग 700 megawatt electric pressurised heavy water reactors हैं, उनकी ज़रूरत पड़ेगी। मतलब 700 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए 10 नई यूनिट्स लगाई जाएंगी और वो यूनिट कहाँ कहाँ पर लगेगी एक बार वो डिटेल में आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, एक तो देखो यहाँ पे 10 नई जो लग रही हैं, कैगा कर्नाटका में fifth and sixth unit install की जाएगी, दो यूनिट हो गई। इसी तरीके से चुटका ये मध्य प्रदेश में लगेगी, इसमें भी दो यूनिट है, फर्स्ट एंड सेकंड। गोरखपुर हरियाणा में है, इसमें थर्ड एंड फोर्थ यूनिट लगेगी। और माही बांसवाड़ा जो कि राजस्थान में है, यहाँ पर चार यूनिट लगेगी। तो ऐसे आप टोटल काउंटिंग करोगे ना तो दस यूनिट्स का इंस्टॉलेशन होने वाला है। और ये जो इंस्टॉलेशन रहेगा वो pressurised heavy water reactor based होगा, तो ये ध्यान रखें आप, ठीक है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट्स की जो रिक्वायरमेंट है उनके लिए बातें, मतलब जो होती है ना कि एग्रीमेंट होने, उनको अप्रूवल दे दिया जा चुका है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हो नाम दिए हुए हैं। क्रिटिकल कंपोनेंट्स इक्विपमेंट जैसे steam generator, lattice tubes, pressuriser forgings, इसी तरीके से रिएक्टर हेड, हेडर्स, ये सारी चीज़ें जो रिक्वायर्ड होंगी उनकी प्रोक्योरमेंट की बातचीत थी, इनसे संबंधित क्वेश्चन था। दस यूनिट कहाँ कहाँ लगेगी वो हमने देख ली, स्टेट वाइज भी देख ली, ठीक है। तो देखो डिस्कशन में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हमारी देख ली। इसके आगे देखें तो एक न्यूज़ तो यहाँ पर है वर्ल्ड पेज पे, इसमें तो इतना बताया जा रहा है कि तालिबान जो है वो इकोनॉमिक सपोर्ट चाइना से लेना चाह रहा है, ठीक है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को भी एक्सटेंड कर रहा है अपने इधर। तो ऐसे में जब तालिबान 1996 में आया था ना, तो तालिबान ने यहाँ पर आप देखो अफगानिस्तान में एक जगह है बामियान, बमियान, वहाँ पर बुद्धिस्ट साइट्स हैं, वहाँ पर बहुत बड़ी बुद्धि गौतम बुद्धा की जो एक स्टैचू था ना उसको उड़ा दिया था उस टाइम पे। और अब अब की बार क्या है कि चाइना से सपोर्ट लेना चाह रहा है तालिबान, तो अब क्या करना पड़ रहा है कि जो बुद्धा से संबंधित या बुद्धिज़्म से संबंधित जो भी साइट्स हैं उनको एक तरीके से रिन्यू किया जाएगा, जो भी टूट फूट है उनको प्रॉपर मेंटेन किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि अब मतलब दूसरा हो गया और चाइना में आपको पता है बुद्धिज़्म डोमिनेटेड है इस तरीके से। तो बामियान कहाँ पर है ये ध्यान हो गया एक तो, और एक बुद्धा का जो स्टैचू है ये गांधार स्कूल से एसोसिएटेड हो गया, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा आप और आर्ट एंड कल्चर में गांधार स्कूल के बारे में थोड़ा पढ़ लोगे तो और आइडिया लग जाएगा आपको। इसके आगे स्पोर्ट्स पे न्यूज़ ये है कि अभी हमारी तरफ से जो शटलर पीवी सिंधु, उन्होंने थाईलैंड की काउंटर पार्ट जो फाइनल में अभी खेल रही थी इनके खिलाफ बुशानन, उनको हराया है। स्विस जो स्विट्ज़रलैंड का ये जो कंपटीशन था, बैडमिंटन कंपटीशन था उसमें, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, इम्पोर्टेंट है ये। और पीवी सिंधु ने अभी तक लगभग सुपर 300, 8 सुपर 300 के जो कंपटीशन है वो जीत लिए हैं, जिनमें 23 में तो ये हारी हैं और ये 8 में जीती हैं फाइनल तक पहुंच के, ठीक है। फ़िलहाल ये थोड़ा स्विट्ज़रलैंड वाला था, इसमें ये फाइनल में जीत गई है। दूसरी तरफ मेंस में भी फाइनल में हमारी तरफ से कम्पीट कर रहे थे, उनका नाम यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको, एक सेकंड रुकिए।
यहाँ पर आप देख सकते हो एच एस प्रणॉय, इनको इनके काउंटर पार्ट जो थे फाइनल में, ठीक है, इंडोनेशिया के, उन्होंने हरा दिया। तो ये तो देखो फाइनल में हार गए, ये तो सिल्वर मेडलिस्ट हो गए, जबकि सिंधु ने फाइनल में गोल्ड जीत लिया है। तो ये एक न्यूज़ थी जो हमें देखनी थी, बाकी आप खुद से एक बार देख लेंगे। मेन मेन बातें थी वो हमारी कवर हो गई। Thank you very much.